हेलो फ्रेंड्स, अभी बारिश का मौसम आ चुका है और अभी ही बारिश में ही सबसे ज़्यादा मच्छर जन्म लेते हैं और बच्चे लोग हो या फिर बड़े हो, सभी को मच्छर जब काटते हैं तो इस टाइप के दाने निकल आते हैं। हमारी त्वचा पे खुजली बहुत होने लगती है और उसके बाद उसमें दाग भी पड़ जाते हैं और इस टाइप से छोटे छोटे दाने जो कि जल्दी ठीक भी नहीं होते हैं। तो इसका मैं आज घरेलू उपाय लेकर आ रही हूँ कि आप घर पे ही किस तरह से इसे बच सकते हैं। और इसको लगाने के बाद जिन लोगों का हो गया है, बहुत खुजली होती है तो लोगों का ठीक हो सकता है। तो मैं यहाँ घरेलू उपाय में बता रही हूँ कि हमें लेना है नारियल का तेल। मैं यहाँ पैराशूट का तेल दिखा रही हूँ और हमें चाहिए कपूर, जो कि हर दुकान में आपको मिल जाएगा, ये पूजा के काम में आता है। तो मेरे पास ये गोला गोला वाला है कपूर, चकोर भी आता है, हर शेप में मिलता है। तो दो तीन तरह का मिलता है वो शेप में। तो मैंने यहाँ गोला लिया, एक कटोरी लिया है और उसमें मैं ले रही हूँ जितना मुझे चाहिए उतना तेल निकालना है। अब ये जमा हुआ है तो इसको मैं कटोरी में ले लूँगी और इस तेल के हिसाब से मैं यहाँ दो कपूर ले रही हूँ। एक पेपर को मैंने दो फोल्ड कर लिया है, दो बार मोड़ लिया है और उसके अंदर रख के मैं उसे जो खल होता है उसे मैं इसे यहाँ क्रश कर लूँगी, दबा दबा के उसे तोड़ लूँगी। आप चाहे तो हाथों से भी तोड़ सकते हैं, लेकिन इससे तोड़ने से वो काफ़ी अच्छे से महीन हो जाते हैं। तो इसलिए मैं यहाँ इससे दबाते हुए उसे तोड़ रही हूँ। उसके बाद देखिए जब वो इस तरह से हो जाए, देखिए मेरा पूरे अच्छे से पाउडर बन चुका है जो कपूर है वो, तो उसे हम तेल में मिला देंगे और तेल मिलाने के बाद उसे थोड़ा सा गर्म कर लूँगी ताकि दोनों अच्छे से मिल जाए। देखिए गर्म करने के बाद तेल जो हमारा है वो इस तरह का हो जाएगा। फ्रेंड्स, हमारा जो तेल है वो तैयार हो चुका है। आप इसे मच्छर काटने वाली जगह पे भी लगा सकते हैं। अगर आपको मच्छर नहीं भी काटा, अगर आपको एलर्जी है शरीर में, जैसे कि किसी वजह से आपका एलर्जी हो चुका है, फोड़ा फुंसी हो चुका है, तो वो भी इस तेल से ठीक हो सकता है। आपको दो बार तेल लगाना है, एक नहाने के बाद आप लगा सकते हैं फुल बॉडी में, पूरे शरीर में, और एक सोने से पहले लगा सकते हैं, क्योंकि दिन में भी मच्छर काटते हैं और बारिश के दिनों में रात में भी मच्छर काटते हैं। तो इसका यूज़ करने से आपके दाग धब्बे जो भी फोड़े फुंसे हैं वो तुरंत ठीक होने लगेंगे। आपको इसका रिजल्ट भी दिखेगा। तो आप ज़रूर ट्राई करें।